तो हेलो गाइस, मैं हूं प्रवीण और आप लोग देख रहे हैं tech4ap YouTube channel. तो सबसे पहले गुड मॉर्निंग। और आज हम इस वीडियो में जो है सीखने वाले हैं कि आप अपने youtube channel का जो है होम पेज कैसे सेट कर सकते हैं और अपने चैनल को जो है कस्टमाइज़ कैसे कर सकते हैं। तो ये दोनों चीज़ें हम इस वीडियो में सीखने वाले हैं, जो कि वीडियो आप सभी के लिए इन्फॉर्मेटिव होने वाली है। तो इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना, क्योंकि मैं स्टेप बाय स्टेप सारी चीज़ें समझाने वाला हूँ, तो वीडियो को स्किप मत करना। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। बट वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर पहली बार मेरे चैनल पर आए तो प्लीज़ मेरे इस वीडियो को लाइक कर देना, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन कॉल पर सेट कर लेना, जिससे आने वाली सारी वीडियोस का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले मिलता रहे। तो गाइस सबसे पहले आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको जो है वाई टी स्टूडियो को डेस्कटॉप मोड में ओपन कर लेना है। जैसे कि मैंने यहाँ पर आप देख सकते हैं ओपन कर रखा है। तो कुछ इस तरीके से मैंने अभी कंटेंट वाला ऑप्शन जानबूझकर खोल रखा है, बट यहाँ पर इस तरीके से आपका आएगा। अब यहाँ पर क्या करना है, थोड़ा सा जूम करके दिखा देता हूँ। थोड़ा सा जूम करने के बाद आप यहाँ पर देख सकते हो, आ, ये आपको अपने चैनल की प्रोफाइल दिख रही होगी राइट कॉर्नर में। इस पर आपको एक बार टैप करना है। जैसे ही आप टैप करोगे तो कुछ इस तरीके से आपको देखने को मिल जाएगा। आप चाहो तो फायरफॉक्स ब्राउज़र या फिर क्रोम ब्राउज़र, दोनों में से किसी में भी अपने चैनल को, आ, डेस्कटॉप मोड में इस तरीके से ओपन कर सकते हो। अब जब आप यहाँ पर आओगे तो यहाँ पर आपको योर चैनल पर जाना है। योर चैनल पर जाने के बाद कुछ इस तरीके से, आ, लोड होगा। थोड़ा सा इंटरनेट, आ, जैसा भी आपका स्पीड रहेगा इंटरनेट का, उस हिसाब से ये ओपन होगा, ठीक है। उसके बाद देख सकते हो आपका इस तरीके से ओपन हो जाएगा। आ, जैसा कि मेरा ओपन हो गया है। अब ओपन होने के बाद यहाँ पर क्या करना है, यहाँ पर आपको एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा कस्टमाइज़ चैनल, जो कि यहाँ पर देखने को मिल रहा है। इस कस्टमाइज़ चैनल पर एक बार क्लिक कर देना है। तो चलिए मैं क्लिक कर लेता हूँ। अब कस्टमाइज़ चैनल पर जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो कुछ इस तरीके से देखने को मिलेगा। थोड़ा सा यहाँ पर आपको वेट करना पड़ेगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जो है कस्टमाइज़ चैनल का जो जैसे ही क्लिक किया तो कुछ इस तरीके से ओपन होने वाला है। तो यहाँ पर देख सकते हो जो है हमारा कस्टमाइज़ का चैनल, आ, ओपन हो चुका है, ठीक है। अब ओपन होने के बाद यहाँ से हमें क्या करना है, यहाँ पर हमें न्यू व्यूअर्स रिटर्निंग व्यूअर्स के लिए वीडियो सेट करने के लिए जो मैं बोलता हूँ अपने लाइव चैनल चेकिंग में, तो वो यहाँ से सेट होता है। हाँ, जो मेरी फर्स्ट वीडियो देख रहे हो ये वाली वन थाउजेंड सब्सक्राइबर्स वाली, जो पहली बार मेरे चैनल पर आएगा वो ये वाली वीडियो उसको दिखेगी, न्यू व्यूअर्स, ठीक है। अब उसके बाद नीचे जो है features, featured video for returning subscribers, जो मेरे चैनल पर ऑलरेडी सब्सक्राइब करके रखा है, अगर वो मेरे चैनल को खोलेगा तो उसको ये वाली वीडियो दिखेगी, ठीक है। अब उसके बाद नीचे जैसे कि मैं बोलता हूँ कि पॉपुलर अपलोड्स का सेक्शन ऐड करो, तो यहाँ से जो ऐड सेक्शन का ऑप्शन देखने को मिल रहा है, इस ऐड सेक्शन वाले ऑप्शन पर जाकर हम पॉपुलर अपलोड्स का सेक्शन यहाँ से जैसे ही हम ऐड सेक्शन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर हमें जो भी ऑप्शन ऐड करना है वो हम ऐड कर सकते हैं, ठीक है। अब उसके बाद यहाँ पर जो, अ, वीडियो है इस पर टैप करेंगे यहाँ पर ऊपर इसी के ऊपर टैप करेंगे एक बार तो यहाँ पर थ्री डॉट खुल कर आएगा। थ्री डॉट पर क्लिक करके यहाँ से हम चेंज कर सकते हैं और रिमूव भी कर सकते हैं। तो इस तरीके से जो है आप अपना न्यू व्यूअर्स, रिटर्निंग व्यूअर्स के लिए वीडियो यहाँ से सेट कर सकते हो। उसके बाद ऊपर की तरफ पॉपुलर अपलोड्स का सेक्शन है, तो पहले आपको पॉपुलर अपलोड्स का यहाँ पर ऐड करना है, उसके बाद अपलोड्स का करना है। अगर कोई सेक्शन डिलीट करना है तो आप इस पर टैप करके यहाँ थ्री डॉट पर जाकर रिमूव सेक्शन कर सकते हैं। अब उसके बाद यहाँ पर आ, बात आती है कि आपको इसको यहाँ पर आपने ये होम पेज सेट कर लिया। अब उसके बाद ब्रांडिंग पर चले जाएंगे। जैसे ही आप ब्रांडिंग पर जाओगे तो यहाँ पर आप कर सकते हो चैनल का जो है पिक्चर, बैनर इमेज और वाटर मार्क, वीडियो का वाटर मार्क। तो यहाँ से आप अपना आप प्रोफाइल पिक्चर चेंज कर सकते हो, यहाँ से अपना उसके नीचे आपका बैनर चेंज कर सकते हो और उसके नीचे वीडियो का वाटर मार्क चेंज कर सकते हो, ठीक है। अब उसके बाद आ जाते हैं अपने वॉट यहाँ पर चैनल के डिस्क्रिप्शन में, यहाँ से आप अपना डिस्क्रिप्शन चेंज कर सकते हो। उसके बाद नीचे की ओर अगर आपको कस्टम यूआरएल नहीं मिला तो आप यहाँ से कस्टम यूआरएल चेंज कर सकते हो। यहाँ पर अपने सोशल मीडिया का लिंक ऐड कर सकते हो और उसके बाद यहाँ पर आपको अपनी ईमेल आईडी ऐड करनी होती है, ठीक है। तो I hope आपको समझ में आ गया होगा। इस तरीके से जो है आप अपना चैनल को कस्टमाइज़ कर सकते हैं। तो I hope आपको समझ में आ गया होगा कि किस तरीके से जो है हम अपने होम पेज को प्रोफेशनल तरीके से जो है सेट कर सकते हैं। तो अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ मेरे इस वीडियो को लाइक कर देना, साथ ही अगर पहली बार मेरे चैनल पर आए तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना। तो चलिए इस वीडियो को यहाँ पर एंड करते हैं और इंस्टाग्राम पर फॉलो नहीं किया है तो चलो फॉलो भी कर लेना। तो वीडियो को एंड करते हैं, तब तक के लिए bye bye, take care and जय हिंद।